Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी DIY share करूंगी जो बिल्कुल भी प्लान नहीं थी। आज मैंने आप लोगों के साथ ये नहीं शेयर करनी थी ये वाली वीडियो, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि ये वाली जो DIY है मोस्टली लोगों को पता होगी। बहुत सिंपल है, इसको बनाना बहुत ईजी है, आ, दो मिनट में बन जाती है। बट मैं इसको ना बीच बीच में अपनी यूज करती रहती हूँ जब भी मेरे पास थोड़ा सा टाइम होता है। ये Peel Off Mask है, कॉफी Peel Off Mask है और Skin Whitening Peel Off Mask है। इंस्टेंट आपको अगर कहीं पे you know जाना है ना तो इंस्टेंट अगर आपको वाइटनेस चाहिए ना तो ये बिल्कुल वो चीज देता है। और अगर पिंपल्स वगैरह है तो उसकी भी प्रॉब्लम थोड़ी सी सॉर्ट आउट हो जाएगी। राइट now um, अब मैं अप्लाई करने वाली थी तो मुझे लगा कि चलो यार आज वीडियो शूट कर ही देती हूँ मैं। राइट now मेरे फेस के ऊपर कुछ भी नहीं है, मैंने कोई मेकअप वगैरह नहीं लगा हुआ, नथिंग। लिप्स के ऊपर मैंने लगाया निविया के लिप क्रेयॉन्स नहीं है, ये वाला लगाया, इसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। शेड मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ये ऑरेंज सा शेड है। Let's begin. तो अब आप पहले देखो कि ये बनती कैसे है रेमेडी, इसको तैयार कैसे करना है।
इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए हाफ लेमन, आधा नींबू ले रही हूँ मैं। उसको मैं स्क्वीज कर लूंगी ताकि एक चम्मच मेरा लेमन जूस निकल सके, नींबू का जूस निकल सके। और उसके बाद फिर मैं लूंगी टमाटर, टोमेटो लूंगी मैं। टोमेटो को ना इसका जूस निकालने से पहले मैं थोड़ा सा इसको सॉफ्ट कर रही हूँ ऐसे, आप देख सकते हो टेबल के ऊपर ऐसे करके। और उसके बाद मैं हल्का सा नाइफ डालूंगी और इसे एक चम्मच जूस बहुत आराम से निकल जाएगा। बाकी का टमाटर फेंकना मत प्लीज, खा लेना, मैंने खा लिया था, जो सच बात है, फेंका नहीं था। भैया एक चम्मच मैंने ले लिया टोमेटो का जूस। अब मैं लूंगी दो कॉफी के पाउचेज हैं, ये एक एक रुपए वाले हैं, तो मतलब इतनी ही मुझे क्वांटिटी चाहिए, आप किसी भी ब्रांड के ले लेना। मतलब मुझे इतना एक चम्मच मुझे भर के कॉफी चाहिए, ये आधा आधा चम्मच होता ना दोनों में, तो एक चम्मच मुझे भर के कॉफी चाहिए। अभी तक मैंने तीनों के एक एक चम्मच लिए हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लो। एक चम्मच नींबू लिया, एक चम्मच टमाटर का जूस लिया, एक चम्मच मैंने कॉफी ले ली। अब मैं इसके अंदर डालूंगी एवरयूथ की golden glow peel off mask. मैं यहाँ पे जेलेटिन नहीं यूज कर रही क्योंकि जेलेटिन अभी तक मैंने यूज नहीं की है, बट चलो डेफिनेटली कभी बनाऊंगी ना रेमेडी तो जेलेटिन वाली भी बनाऊंगी। एक चम्मच मैंने ये वाला ले लिया और इसको अच्छी तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अच्छी तरह से आपकी कॉफी भी थोड़ी सी मेल्ट हो जानी चाहिए, हर एक चीज अच्छी तरह से ब्लेंड कर जानी चाहिए। ये है गुड वाइब्स का tea tree essential oil. Pimples वगैरह हैं और उसके ऊपर भी ये काम करेगा, एंटीबैक्टीरियल होता है ये। इसके मैं टू ड्रॉप्स डाल लूंगी और अच्छी तरह से मिक्स कर लूंगी तो ये बिल्कुल रेडी हो गई।
अब मैं इस Peel Off Mask को अपने फेस के ऊपर अप्लाई करूंगी और अपने आई एरिया को थोड़ा सा अवॉइड करना, वहां पे आपने नहीं लगाना होता Peel Off Mask. थोड़ी सी मैं मोटी मोटी लेयर लगाऊंगी ताकि अपनी अच्छी तरह से असर भी कर सके और जब मैं इसको पील आउट करूँ ना तो ये बहुत आराम से उतर सके। मोटी लेयर आराम से उतर जाती, पतली लेयर आराम से नहीं उतरती।
इसके अंदर जो मैंने नींबू डाला है वो आपके दाग धब्बे के ऊपर काम करेगा और आपके रंग को भी गोरा करेगा। टमाटर जो होता है टैनिंग को भी हटाता है और रंग रूप को भी साफ करता है। कॉफी कॉफी तो यार वैसे ही नेचुरल आपकी रेडिएंट प्रोवाइड करती है, दाग धब्बे के ऊपर काम करती है, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स के ऊपर काम करती है और Peel Off Mask आपके ब्लैक हेड्स को हटाएगा। ठीक है, मैंने इसको 20 मिनट के लिए रख लिया था उस Peel Off Mask को और 20 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है। 20-25 मिनट्स तक अप्रॉक्सीमेटली यार, जब तक आपके कम्प्लीटली ड्राई ना हो जाए। अच्छा, मैंने ना लास्ट वीडियो की थी, आम, एक Peel Off Mask था गुड वाइब्स का, उसमें मैंने ना ऊपर से लेके नीचे तक उसको पील आउट किया था। तो आप लोगों में से किसी ने कमेंट किया था कि दी आपने गलत पील आउट किया है। तो डियर इस बार चलो मैं इस तरह से पील आउट कर रही हूँ, ठीक है। सॉरी, कई बार आप लोग भी होते हो, करेक्ट करते हो, मैं आप लोगों के जरूर कमेंट्स को आ, समझती हूँ और जैसे आप लोग, मुझे भी फील हुआ कि शायद मैंने गलत पुल आउट किया। नीचे से अगर मैं ऊपर करूंगी तो ही मेरे बाल जो होंगे ना छोटे छोटे वाले, आ, वो बाहर निकलेंगे। तो करेक्ट वे यही है डियर, नीचे से आपने ऊपर की तरफ आपने पुल करना होता है, ठीक है। धीरे धीरे मैं इसको पुल कर रही हूँ। पेन की अगर मैं बात करूँ तो हाँ, थोड़ी थोड़ी पेन हो रही थी, मैं ये नहीं बोलूंगी कि नहीं हो रही थी, पेन तो हो रही थी थोड़ी थोड़ी एंड लेकिन आप ना धीरे धीरे छोटे छोटा कॉर्नर पकड़ के उतारो, आराम से उतर जाता है, कोई इतना भी नहीं है। और इस बार यार फर्स्ट टाइम मेरा Peel Off Mask पूरा पूरा का पूरा साथ में उतरा, पीसेस में नहीं उतरा। आप देखना भी एंड में आपको मैं दिखाऊंगी, ये पूरा का पूरा उतरा। एंड हाँ, ब्लैक हेड्स भी निकले, मेरी स्किन एकदम शाइन करने लगी थी ग्लास की तरह, नोज एकदम शाइन हो गया था और छोटे छोटे ना बाल भी निकले थे, काफी सारे बाल निकले थे यार, बहुत सारे, मतलब ऐसे लगता है जैसे स्किन के ऊपर से ना छोटे छोटे जो हेयर्स नहीं होते हैं वो बिल्कुल निकल गए थे। और मैं थोड़ा थोड़ा सा अपने नेक को भी वो कर रही हूँ, उतार रही हूँ, बाकी का जितना लगा उसको मैं पानी के साथ धो दूंगी। कोई फेस वॉश मत यूज करना, कुछ मत अब यूज करना, बस अब आप अपना टोनिंग करनी है और आपने अपनी क्रीम लगानी है। तो यही था आज की रेमेडी, होप आप लोगों को पसंद आई। आप मेरी स्किन देख सकते हो, अगर आपको थोड़ी सी भी शाइनिंग ग्लोइंग लग रही है जरूर इसको ट्राई करना और मुझे बताना जरूर कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अच्छी लगी प्लीज लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ आप शेयर कर देना। सब्सक्राइब करोगे बेल बटन का आप जरूर हिट कर देना ताकि आपके फ्यूचर में नोटिफिकेशंस मिलती रहे जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं। एंड यप, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।
तो चलो मैं आपको दिखा दूं, ये देखो मेरे आ, मास्क पूरा का पूरा निकला क्योंकि मैंने इसकी मोटी सी लेयर लगाई थी, उसकी वजह से बिल्कुल कंप्लीट निकल गया। एंड uh, मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूं, ये देखो फेशियल हेयर्स निकले हैं। I hope मेरा फोन कैप्चर कर सके। जो छोटे छोटे रोए रोए जैसे बाल होते हैं ना वो निकले हैं, ब्लैक हेड्स भी निकले हैं। आपने देख ही लिया कि मेरा नोज कितना ज्यादा शाइन कर रहा था, चमक रहा था। तो आपने हफ्ते में एक बार Peel Off Mask यूज जरूर करना होता है ताकि आपकी स्किन बिल्कुल इंटरनली क्लीन हो सके।